Uttar Pradesh Subordinate Services ने PET 2021 का एग्जाम दो शिफ्ट में ले लिया है। इसमें हम लोग हिस्ट्री के जो क्वेश्चंस पूछे गए थे दोनों शिफ्ट में उसका डिटेल्स एक्सप्लेनेशन देखेंगे। जैसे शिफ्ट वन में इन्होंने पूछा था Charak Samhita, Sher Shah Akbar, Chhatrapati Shivaji Maharaj, first governor general of Bengal, Aurangzeb, grand old man, home rule, do और die, Brahmo Samaj, Indian National Congress का जो 1939 का सेशन हुआ था उसके बारे में पूछा गया था, रविन्द्रनाथ टैगोर, अजंता एलोरा। शिफ्ट टू में 11 क्वेश्चंस पूछे गए थे, बैटल ऑफ प्लासी, हड़प नीति, Dhanvantari, Thomas Roe and Fahien, Simon Commission, INC का 1929 सेशन पूछा गया था, गदर पार्टी, इंडिका, काकोरी षड्यंत्र, गांधी जिन्ना और खजुराहो पूछा गया था। जैसे शिफ्ट टू में खजुराहो पूछा गया है, उसी तरह से शिफ्ट वन में अजंता एलोरा पूछा गया है। यहाँ पर आईएनसी 1929 के बारे में पूछा गया है और शिफ्ट वन में 1939 का पूछा गया है। शिफ्ट वन में चरक संहिता पूछा गया है, यहाँ धन्वंतरी पूछा गया है। इसको हम लोग लास्ट में एनालिसिस करेंगे कि किस पैटर्न पर इन्होंने क्वेश्चन पूछा है और कितना बेहतर क्वेश्चन पूछा है। लेकिन उससे पहले हम लोग डिटेल्स में क्वेश्चंस देखते हैं। शिफ्ट वन का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार जीतने वाले प्रथम एशियाई कौन थे? सही आंसर है रविन्द्रनाथ टैगोर। पहले जो नोबेल प्राइज होता था वो पांच फील्ड में मिलता था, जिसमें कि एक फील्ड लिटरेचर था, लेकिन आज छह फील्ड में नोबेल प्राइज मिलता है। तो रविन्द्रनाथ टैगोर को लिटरेचर में 1913 में इनकी गीतांजलि के लिए मिला था लिटरेचर में नोबेल प्राइज, और ये प्रथम एशियाई बन गए थे। So answer Rabindranath Tagore correct answer. Question number two इनमें देख लेते हैं हम लोग। इनमें से किस स्थान पर अजंता एलोरा की गुफाएं हैं? आंसर औरंगाबाद। डिटेल्स में देखते हैं कि क्या है। औरंगाबाद जो है ना, ये महाराष्ट्र में है, और अजंता और एलोरा दोनों यूनेस्को World Heritage Site के हमारे साइट्स हैं। और अब जो हमारे साइट्स हो गए हैं यूनेस्को World Heritage Site के, वो फोर्टी, चालीस हो गए हैं। ऑलरेडी इस चैनल पर वीडियो मैंने डाला है World Heritage Site का, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। सो अजंता और एलोरा में थोड़ा सा डिफरेंस है, उसको हम लोग देख लेते हैं। अजंता जो है मेनली बुद्धिस्ट के लिए है और एलोरा जो है इनमें तीनों धर्मों के लिए था, बुद्धिस्ट, हिंदू और जैन, तीनों के लिए ये कंबाइंड फॉर्म था एलोरा। जैसे कि कैलाश टेम्पल है तो कैलाश टेम्पल हिंदू के लिए है, उसी तरह से यहाँ पर जैन और बुद्धिज़्म तीनों के मंदिर पाए जाते हैं, लेकिन अजंता में मेनली बुद्धिज़्म के मंदिर पाए जाते हैं। और ये दोनों जो साइट्स हैं ये महाराष्ट्र में हैं, यानी कि औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र। औरंगाबाद बिहार में भी है एक डिस्ट्रिक्ट, लेकिन ये औरंगाबाद नहीं, महाराष्ट्र का औरंगाबाद। थ्री, क्वेश्चन नंबर थ्री अब देखते हैं। जब सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया तो इस पद का प्रस्ताव किसे दिया गया था? ये सही आंसर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अभी मैं इसका दूध का दूध और पानी का पानी कर देते हैं, क्योंकि एक मुहावरे भी पूछे गए थे इसी में कि दूध का दूध और पानी का पानी का, दूध का दूध और पानी का पानी का सही अर्थ बताइए। तो अब इसको डिटेल्स में देखते हैं, आप लोगों को बिल्कुल क्लियर कर देते हैं। देखिए यहाँ पर सारा मैंने ऑफिशियली डेटा लिया है, इवन।
ये जो डेटा है, ये जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का ऑफिशियल है वहाँ से लिया गया है। मैं आपको सब कुछ बताता हूँ इसमें। सबसे पहले नेताजी सुभाष चंद्र बोस जो हैं, हम एस सी बोस लिखते हैं, ये दो बार आईएनसी के प्रेसिडेंट बनते हैं, एक 1938 में और एक 39 में। 38 में तो कुछ नहीं होता है, लेकिन 39 में जो है समस्या आती है इनको। कैसे आती है तो वही देखते हैं। सबसे पहले ये देख लेते हैं कि 38 का जो सेशन था, चूंकि हमें ये भी जानना है जब आईएनसी पढ़ते हैं तो उसका प्रेसिडेंट और वो कहाँ हुआ था, तो ये हुआ था हरिपुरा में। 1938 का जो सेशन हुआ था वो हरिपुरा में हुआ था, और हरिपुरा जो है एक विलेज है सूरत डिस्ट्रिक्ट में, यानी कि गुजरात में है हरिपुरा। तो यहाँ पर कोई इशू नहीं था, इन्होंने अच्छे से काम किया एक साल। मेन जो समस्या आती है वो आती है यहाँ पर 1939 में जब इनको प्रेसिडेंट चुन लिया जाता है। देखिए इलेक्शन का रिजल्ट जो है यहाँ पर निकलेगा, वन मिनट, हाँ इलेक्शन देखिए एक तरफ सबसे पहले यहाँ से समझते हैं। गांधी जी, नेहरू जी जब छुट्टी मनाकर आते हैं यूरोप से, तो गांधी जी कहते हैं कि आप प्रेसिडेंट के लिए खड़ा हो जाओ, तो जवाहरलाल नेहरू डिनाई कर देते हैं, तो मौलाना आज़ाद का नाम सुझाया जाता है, लेकिन मौलाना आज़ाद भी हट जाते हैं, विड्रॉ कर लेते हैं अपना नाम। तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस जो पहले से प्रेसिडेंट थे वो खड़े होते हैं, और गांधी जी पट्टाभी सीतारमैया को क्या करते हैं, खड़ा करते हैं अपने कैंडिडेट के रूप में। लेकिन जब इसका इलेक्शन होता है प्रेसिडेंट का, जिसका रिजल्ट जनवरी 29 1939 को आता है, सुभाष चंद्र बोस जो है सिक्योर्ड 1580 वोट, और ये सीतारमैया जो है 1377 वोट ले आते हैं, यानी कि सुभाष चंद्र बोस जीत जाते हैं। जनवरी में ही प्रेसिडेंट का इलेक्शन हुआ था जिसमें कि सुभाष चंद्र बोस जीत जाते हैं। अब क्या होता है कि मार्च आ जाता है, मार्च तक आते आते त्रिपुरा में इनका सेशन हो रहा है, सॉरी त्रिपुरी है ये, त्रिपुरी जो है जबलपुर के पास है, अर्थात कि ये मध्य प्रदेश में है, जहां पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस को लगता है कि सब कुछ ठीक नहीं चल रहा कांग्रेस में, और खासकर गांधी जी भी हमसे नाराज हैं, और गांधी जी को जो सपोर्ट करने वाले लोग हैं वो भी मेरे साथ नहीं आ रहे हैं, इसलिए सबसे बेहतर मेरे लिए यही होगा कि मैं रिजिग्नेशन दे देता हूँ। इवन गांधी जी ने तो यहाँ तक कह दिया था, आप सब इस चीज़ को पढ़ेंगे तो बिल्कुल क्लियरली हो जाएगा। उसके बाद क्या होता है कि 1939 में जब नेताजी सुभाष चंद्र बोस रिजिग्नेशन दे देते हैं तो राजेंद्र प्रसाद को प्रेसिडेंट बनाया जाता है। ओके, राजेंद्र प्रसाद को प्रेसिडेंट बनाया जाता है, अर्थात कि यहाँ पर जो आंसर है, हमारा जो क्वेश्चन यही पूछा गया था ना कि सुभाष चंद्र बोस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद से जब इस्तीफा दे देते हैं तब किसे यह प्रस्ताव दिया जाता है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को दिया जाता है। आप इमेजिन करके देखिए, कई लोग कह रहे थे कि पट्टाभी सीतारमैया, पट्टाभी सीतारमैया तो खड़ा हुए थे अपोज में और हार गए थे, तो हारे हुए इंसान को फिर कैसे प्रेसिडेंट उसी साल बना सकते हैं? नहीं ना। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सही आंसर होंगे और ये उसका सारा आंसर है। और जब सुभाष चंद्र बोस अलग हो जाते हैं तो अपना एक फॉरवर्ड ब्लॉक पार्टी करके बनाते हैं 1939 में ही। 1939 में वो अपना एक पार्टी बनाते हैं। सेम केस जो है एक बार और इंडियन नेशनल कांग्रेस में हुआ था 1922 में। 1922 में गया में सेशन हुआ था। गया यानी कि बिहार का जो गया है वहां पर सेशन हुआ था और ये दिसंबर में हुआ था। और यहाँ के जो प्रेसिडेंट थे वो देशबंधु चितरंजन दास थे। और आपको ये भी याद रखना होगा कि चितरंजन दास को देशबंधु कहते हैं। चितरंजन दास यहाँ के प्रेसिडेंट थे। चितरंजन दास ये चाहते थे कि हम लोग अब लेजिस्लेटिव काउंसिल में पार्टिसिपेट करें, यानी कि इलेक्शन में हम लोग भाग लें। लेकिन गांधी जी और उनके जो समर्थक वाले लोग थे वो कहते थे कि नहीं, इलेक्शन में अभी पार्टिसिपेशन नहीं लेना है, क्योंकि आप देखिए उन ये दिसंबर 1922 का डेट है और फरवरी 1922 में गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट वापस ले लिया था। तो ये लोग चाहते थे कि अभी वर्क करें गांव में, विलेज में कंस्ट्रक्टिव वर्क करें। लेकिन चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू जैसे लोग जो थे ये लोग चाहते थे कि इलेक्शन में पार्टिसिपेट करें। तो यहाँ पर भी मतभेद हुआ। तो चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू मिलकर 1 जनवरी 1923 को स्वराज पार्टी बनाते हैं। क्या बनाते हैं? स्वराज पार्टी बनाते हैं ये लोग। सेम केसेस हैं 1922 में और उन्नीस सौ उनचालीस में भी। तो I hope so कि आपको समझ में आ गया होगा ये पूरा माजरा क्या है। क्वेश्चन ये उठता है कि क्या पट्टाभी सीतारमैया कभी आईएनसी के प्रेसिडेंट बने थे? यस, जब देश आज़ाद हो गया तो ये 1948 में बने थे, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि 1946 में जो आईएनसी का सेशन हुआ था, आज़ादी से पहले का जो लास्ट है, ये मेरठ में हुआ था और इसके जो प्रेसिडेंट थे जेबी कृपलानी थे। कई बार ये भी सवाल पूछा जाता है ना कि 15 अगस्त 1947 को जब देश आज़ाद हुआ था तो आईएनसी के कौन प्रेसिडेंट थे? तो जेबी कृपलानी थे। तो हाँ, पट्टाभी सीतारमैया एक बार आईएनसी के प्रेसिडेंट बने हैं उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास में। सो ये पूरा क्वेश्चन रहा, दूध का दूध और पानी का पानी। अब I hope so कि क्लियर हो गया होगा आप लोगों को। करो या मरो का नारा जो है महात्मा गांधी ने 1942 में जब क्विट इंडिया मूवमेंट चल रहा था उस समय इन्होंने दिया था। और करो या मरो नारा जो है क्वाइंड, यह यूसुफ अली You, Meher, Yusuf Meher Ali ने दिया था। यूसुफ यूसुफ मेहर अली ने दिया था। इसके बारे में मैं डिटेल्स में एक बार बताऊंगा। तो इसका आंसर सही हो जाएगा महात्मा गांधी। और पॉपुलराइज्ड किया करो या मरो महात्मा गांधी ने। और क्वाइंट करने का मतलब कि लिखा था, करो या मरो जो नारा है किसने लिखा था। यदि पूछा जाता कि करो या मरो का जो नारा है किसने लिखा था या किसने गढ़ा था, तो यूसुफ मेहर अली हो जाते हैं। 1915-16 में किसके नेतृत्व में दो होम रूल शुरू हुए थे? सो एनी बेसेंट और तिलक ने स्टार्ट किया था यह। Grand old man Dada Bhai Naoroji को जाना जाता है। जस्ट दो दिन पहले एग्जाम हुई थी वेस्ट बंगाल Civil Services की, उसमें भी सेम क्वेश्चन पूछा गया था, यही क्वेश्चन। देख लेते हैं दादा भाई नौरोजी के बारे में। Dada Bhai Naoroji also known as grand old man of India, और इन्हें अनऑफिशियली एम्बेसडर ऑफ इंडिया भी कहते हैं, क्योंकि इंग्लैंड में जाकर यही जो थे उस समय इंडिया को प्रेजेंट करते थे। इनका जन्म 1825 में हुआ था और इनकी जो डेथ थी 1917 में हुई थी। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं। इसमें भी काफ़ी समस्या थी लोगों को। देखिए, औरंगजेब की मृत्यु 1707 में होती है, ओके, और पूछा गया है आंसर क्वेश्चन में कि कौन जोड़ा सही नहीं है। मुस्लिम युग की शुरुआत जो है 622 में होती है। देखिए, मोहम्मद साहब के बारे में चार डेट याद रखना है। एक 570 में जब उनका जन्म हुआ, और ये जितना सारा डेटा हुआ है ये इस्लामिक फेथ के अकॉर्डिंग है, क्योंकि इस्लाम में मोहम्मद साहब का जन्म जो है 1570 माना जाता है और उनका जो डेथ है 632 एडी में माना जाता है। 622 इनके लाइफ में एक काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट आता है। ये पहले, आज का जो मदीना है पहले यात्रिब के नाम से जाना जाता था। तो यहाँ पर कुछ लोगों के साथ इनकी मतभेद हुई, कुछ लोगों ने इनका विरोध किया। तो 622 में मोहम्मद साहब मदीना से मक्का के तरफ जाते हैं, जिसे इस्लाम में हिजराह कहा जाता है, और इसी हिजराह का मतलब है बर्थ ऑफ मुस्लिम कम्युनिटी, या इसी हिजराह को उमा, यू डबल एम ए भी कहा जाता है, उमा, और यही जो है बिगनिंग ऑफ इस्लामिक ईरा माना जाता है। तो I hope so कि आपको क्लियर हो गया होगा मोहम्मद साहब के बारे में। 510 के बारे में मुझे बिल्कुल अच्छे से नहीं क्लियर है, इसलिए मैंने नहीं लिखा है। लेकिन 570 में मोहम्मद साहब का जन्म होता है, 532 में उनका डेथ होता है, और 522 में हिजराह का स्टार्टिंग होता है। यानी कि जो आज का मुस्लिम कम्युनिटी है, आज का जो मुस्लिम समाज है, वो 622 से स्टार्ट होता है। 622 से भी पहले मुस्लिम समाज था, लेकिन जो मोहम्मद साहब का बनाया हुआ आज का जो इस्लाम है वो 622 के बाद से स्टार्ट होता है। इस कॉन्सेप्ट का मतलब बस इतना ही है। और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग भी तो समझ में आ रहा, पूछा है कौन सा जोड़ा सही नहीं है, तो जब हमने निकाल लिया कि औरंगजेब की मृत्यु 1707 में हुई थी, इसका मतलब है कि ये तीनों जो है सही है।
यानी कि मुस्लिम युग की शुरुआत 622 में हुई थी। कलिंग युद्ध जो है दो सौ इकसठ बीसी में हुई थी, यह सही है, अशोक ने किया था। और शक संवत की शुरुआत जो है 78 में हुई थी, यह सही है। और शक संवत ही है जो हमारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑफिशियल जो हम लोग कैलेंडर यूज करते हैं, यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो कैलेंडर यूज करती है वो शक संवत ही यूज करती है। आप एनसीईआरटी के बुक पे देखेंगे कि जो हमारा जो डेट रहेगा वो पीछे रहेगा, क्योंकि हम लोग तो 78 से 1 स्टार्ट करते हैं ना, और जो इंटरनेशनल है वो तो यीशु मसीह के जन्म से ही 1 स्टार्ट कर देते हैं, तो हम लोग 78 जो इंटरनेशनली कैलेंडर है उससे पीछे हो जाते हैं। सो इसका answer C option correct answer हो जाएगा। औरंगजेब का देखिए डेथ यहाँ पर 3 मार्च 1707 होता है अहमदनगर में, और इनका जो टूम्ब है औरंगजेब का ये भी औरंगाबाद में है, जिसे खुलदाबाद भी कहते हैं, यानी कि tomb of Mughal emperor Aurangzeb Aurangabad में ही है। और इनकी वाइफ का भी जो टूम्ब है, बीबी का मकबरा जिसे कहते हैं, सेकेंड ताज ऑफ इंडिया बीबी का मकबरा, बीबी का मकबरा जो है वो भी औरंगाबाद में है। तो ये अपना हो गया। बंगाल के प्रथम governor general Lord Warren Hastings थे। लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स जो है Bengal governor general of Bengal बनते हैं। 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट आता है और इसी रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा जो पहले governor of president, presidency of Fort William था वो क्या हो जाता है, governor general of presidency of Fort William. और फोर्ट विलियम का मतलब और कुछ नहीं है, फोर्ट विलियम का मतलब है कैलकाटा। और फोर्ट विलियम का जो स्थापना था 17 समय इन लोगों ने किया था, अंग्रेजों ने। निम्न में से कौन से संत शिवाजी के समकालीन थे, यानी कि छत्रपति शिवाजी महाराज के समकालीन जो हैं वो तुकाराम हो जाएँगे। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। हम लोग डेटा देख लेते हैं। देखिए 627 और 30 माना जाता है, कहीं कहीं आपको 27 भी दिखेगा, कहीं कहीं आपको 30 भी देखा दिखेगा। शिवाजी का जन्म हुआ था, लेकिन 1980 में इनकी डेथ हुई थी और इनका जो कोरोनेशन हुआ था यानी कि राज्य अभिषेक, जहां से इन्हें उपाधि मिली थी छत्रपति शिवाजी महाराज, वो 6 जून 1674 को मिला था। हम देख पा रहे हैं कि नामदेव जो है इनका जो जन्म है 1270 में हुआ था, लेकिन तुकाराम का जो जन्म, जन्म नहीं पता है एग्जैक्ट, लेकिन डेथ पता है कि 1650 में हुआ था। तो 1650 और 1630 में कॉन्टेम्प्रोरी दिख रहा है ना, तो नामदेव सही आंसर हो जाएगा इसमें। और चैतन्य महाप्रभु का तो डाइट जो है ये मृत्यु इनकी 1534 में हो गई थी, और शंकराचार्य ये एट्थ सेंचुरी के संत माने जाते हैं हमारे। सो आंसर तुकाराम हो जाएँगे। चरक संहिता जो है चिकित्सा से संबंधित है, आप इस डेटा को पढ़ सकते हैं कि क्या है चरक संहिता।
भारत में शासन करने वाले दिए गए शासकों का काल क्रमानुसार सही है। शेर शाह सूरी जो है 1540 से 45 के बीच में रहते हैं। अकबर जो है 1556 से 1605 तक रहते हैं शासक। फिर अलाउद्दीन खिलजी बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह तक रहता है ये। इल्तुतमिश जो है बारह सौ बारह सौ ग्यारह से लेके छत्तीस तक रहता है। तो इस तरह से ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन रॉय के द्वारा होती है। 20 अगस्त 1828 को रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद करते हैं। आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती करते हैं और ये 10 अप्रैल 1875 को बॉम्बे में करते हैं। ब्रह्म समाज की स्थापना कलकत्ता में ही होती है। रामकृष्ण मिशन की भी स्थापना कलकत्ता में होती है और सत्य शोधक समाज की स्थापना ज्योतिराव फुले या ज्योतिबा फुले कहते हैं 24 सितंबर 1873 को करते हैं। तो इस तरह से ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। Now we start question shift two के हम लोग क्वेश्चन सब देखते हैं। गांधी जी, महात्मा गांधी जी को खिलाफत आंदोलन से जुड़ने का विरोध किसने किया था? मोहम्मद अली जिन्ना ने किया था। खिलाफत आंदोलन जो है 1919 में स्टार्ट हुआ था। वर्ल्ड वार फर्स्ट जब खत्म हुआ था, जो टर्की का जो खलीफा था उसी के लिए ये किया गया था। इंडिया में भी खिलाफत आंदोलन, और खिलाफत आंदोलन को अली ब्रदर्स ने स्टार्ट किया था इंडिया में। तो गांधी जी ने इसका फायदा उठाना चाहा कि भाई नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्टार्ट करते हैं, लेकिन मोहम्मद अली ने इसको रिलीजियस ग्राउंड पर इसका विरोध किया कि नहीं, खिलाफत मूवमेंट जो है वो रिलीजियस है, आप पॉलिटिकल उसे मत बनाइए। इस बेसिस पर किया था, क्योंकि उस समय जिन्ना का जो दिमाग था वो सही था और बाद में इनका दिमाग अलग होता है, पार्टीशन के तरफ जाता है। सो इसमें ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन सा क्रांतिकारी संगठन काकोरी षड्यंत्र में शामिल था? सो हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन। और काकोरी षड्यंत्र जो है 9 अगस्त 1925 को हुआ था। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के बारे में देखते हैं, क्योंकि बताते हैं कि एचआरए क्या है। एचआरए की स्थापना जो है वो 1924 में होती है। कब होती है? 1924 में। लेकिन हिंदुस्तान सोशलिस्ट पार्टी जो है, इसी एचआरए का नाम हिंदुस्तान सोशलिस्ट पार्टी जो है वो 1928 में रख दिया जाता है। और हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की जो स्थापना है यह सचिंद्रनाथ सन्याल के द्वारा किया जाता है। और इन लोगों ने जो सबसे पहला काम किया था काकोरी कॉन्स्पिरेसी, जो कि अभी जस्ट हम लोगों ने देखा 1925 में। अनुशीलन समिति भी इसी से रिलेटेड थी, यानी कि अनुशीलन समिति का ही एक्सटेंडेड फॉर्म था जिसको कि 1902 में बनाया गया था। और ये इस तरह के मतलब कि वन ऑफ द फर्स्ट माना जाता है रिवोल्यूशनरीज एक्टिविटीज के लिए अनुशीलन समिति।
मौर्यकालीन भारत के विवरण वाली इंडिका के लेखक थे मेगास्थनीज। मेगास्थनीज जो है चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में आए थे भारत। यूनान का यह नागरिक है मेगास्थनीज, सेलुकस का एम्बेसडर था मेगास्थनीज। और चंद्रगुप्त मौर्य जो हैं वो मौर्य वंश के संस्थापक हैं। मौर्य वंश का स्थापना जो है 322 बीसी में हुआ था। Next question, Indian National Army की स्थापना सुभाष चंद्र बोस करते हैं, गद्दर पार्टी लाला हरदयाल, मित्र मेला वीडी सावरकर करते हैं और होम रूल की स्थापना जो है एनी बेसेंट करती हैं। तो ये हमें जानना होगा। मित्र मेला सावरकर ब्रदर्स करते हैं और इसी मित्र मेला को फिर बाद में 1904 में अभिनव भारत का नाम दे दिया जाता है। तो इस तरह से ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किस अधिवेशन में ऐतिहासिक पूर्ण स्वराज प्रस्ताव पारित किया गया? लाहौर में किया गया था और लाहौर का जो सेशन हुआ था यह हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में। इसके प्रेसिडेंट जवाहरलाल नेहरू थे और यह जो था सेशन दिसंबर में हुआ था। ऑलरेडी इस चैनल पर एक इंडी रिपब्लिक डे का वीडियो है, वो आप वॉच कर सकते हैं, मैं उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। और फिर यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू डिक्लेयर करते हैं कि अब से हम लोग 26 जनवरी को हर एक साल अपना पूर्ण स्वराज दिवस मनाएंगे। इसीलिए जब हम लोग आज़ाद हुए और जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन गया तो हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन को इन्फोर्स किया था 26 जनवरी 1950 को, इसी दिन को लेकर। Simon Commission किस वर्ष भारत आया था? तो ये आया था 3 फरवरी 1928 को बॉम्बे में उतरा था। सो आंसर 1928 हो जाएगा। टॉमस रो जहांगीर के शासनकाल में आता है। फाहियान जो है यह विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में आता है, यानी कि गुप्त वंश में आता है। और वेनशंग जो है हर्षवर्धन के शासनकाल में आता है। अर्थात कि सबसे पहले फाहियान आएगा, फिर वेनसंग आएगा और फिर टॉमस रो आएगा। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। रॉय जो है 1615 में आता है जहांगीर के शासनकाल में और ये एम्बेसडर था जेम्स फर्स्ट का। जो जेम्स फर्स्ट है यह किंग होगा यूके का। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय इतिहास में धन्वंतरी कौन थे? तो धन्वंतरी इनमें से कोई नहीं होंगे क्योंकि धन्वंतरी को एक भगवान के तरह देखा जाता है, तो इसमें ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिराजुद्दौला किस युद्ध में अंग्रेजों से पराजित हुआ था? Battle of Plassey. Battle of Plassey जो है ट्वेंटी थर्ड जून 1757 को हुआ था। प्लासी आज जो है वेस्ट बंगाल में है। इसमें क्या है कि लॉर्ड क्लाइव जीत जाता है। हम लोग जानते हैं कि लॉर्ड क्लाइव जो है काफ़ी कॉन्स्पिरेसी करता है, मीर जाफर को अपने में मिला लेता है और मीर जाफर जो था वो सेनापति था सिराज का और वो धोखा करता है, जिसके चलते सिराजुद्दौला हार जाते हैं और फिर अपना जो हिस्ट्री है पूरी तरह से बदल जाती है और अंग्रेजों का साम्राज्य अपने देश में आ जाता है। और फाइनली क्वेश्चन, खजुराहो यह मध्य प्रदेश में है, यह भी यूनेस्को World Heritage Site में है। छतरपुर जो डिस्ट्रिक्ट है मध्य प्रदेश का वहां पर है।
सो खजुराहो कहाँ स्थित है? सो मध्य प्रदेश में है। तो ये अपने टोटल हिस्ट्री के क्वेश्चंस रहे Shift वन और Shift 2 के। I hope so कि आपको ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव्स लगी होंगी। क्वेश्चंस Analysis करने के बाद अभी हम लोगों ने टोटल तेईस क्वेश्चन का स्टडी किया, बारह क्वेश्चन Shift वन से, ग्यारह क्वेश्चन Shift 2 से। UPSSSC ने जो क्वेश्चंस पूछे हैं ना हिस्ट्री के, या फिर हंड्रेड के हंड्रेड क्वेश्चन दोनों शिफ्ट के जो पूछे हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे हैं। जिसने भी क्वेश्चन सेट किया है काफ़ी दिमाग लगा के बहुत अच्छे से किया है, मतलब कि कोई फालतू वाला क्वेश्चंस नहीं पूछे हैं, एक दो क्वेश्चन को यदि छोड़ दिया जाए तो। और ये आगामी परीक्षाओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट्स है। आपको हो सकता है कि ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव्स लगी हो। So thanks and take care.